किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल smart farming में। इस समय पर अधिकतर क्षेत्रों के सोयाबीन में इल्लियों का अटैक देखने को मिल रहा है, क्योंकि पिछले चार पाँच दिनों से मध्य प्रदेश में बारिश की गतिविधियां रुक गई हैं और जब बारिश नहीं होती है और तेज़ धूप निकलती है उस समय पर इल्लियों का काफ़ी ज़्यादा अटैक देखने को मिलता है। लेकिन सबसे बड़ी समस्या ये आ रही है कि ये जो इल्लियाँ लग रही हैं, ये इल्लियाँ किसी भी दवाई से कंट्रोल नहीं हो रही हैं। मुझे कई किसानों के कमेंट मिले जिनमें किसानों का यह कहना था कि उन्होंने महंगी से महंगी दवाई का प्रयोग कर दिया है, फिर भी उनके सोयाबीन में इल्लियाँ ख़त्म नहीं हुई हैं। तो इस वीडियो में हम आगे डिटेल से चर्चा करेंगे कि सोयाबीन में इल्लियाँ क्यों नहीं मर रही हैं और इन इल्लियों को ख़त्म करने के लिए हमें कौन सी दवाई का प्रयोग करना चाहिए। तो इसकी पूरी जानकारी के लिए आप वीडियो को बिना स्किप के अंत तक देखिए और आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो नीचे दिए गए लाल अक्षरों के सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कर दीजिए और उसके पास में जो घंटी का निशान आया है उसे भी ज़रूर दबा दीजिए ताकि हम जैसे नया वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। किसान भाइयों चलिए अब सबसे पहले तो यह बात करते हैं कि सोयाबीन की फसल में स्प्रे करने के बावजूद भी इल्लियाँ क्यों नहीं मर रही हैं। तो इस सवाल का जवाब यह है कि इस समय पर सोयाबीन में इल्लियों का अटैक काफ़ी ज़्यादा हो रहा है, मतलब कि काफ़ी ज़्यादा संख्या में इल्लियाँ लग रही हैं, इसलिए ये सभी इल्लियाँ एक दवाई से नहीं मर रही हैं। किसान भाइयों अगर आप कोराजन, एम्प्लीगो, वेस्टिकोर और फेम जैसी दवाई को डालते हो तो इन दवाओं से सोयाबीन में लगने वाली अधिकतर इल्लियाँ मर जाती है। लेकिन इस साल क्या हुआ कि इल्लियाँ भी हद से ज़्यादा लग रही हैं, इसलिए ये दवाएं भी बेचारी कितनी इल्लियों को ख़त्म करे। तो कहने का मतलब ये है कि दवाओं से इल्लियाँ तो मर रही हैं, लेकिन इल्लियाँ ज़्यादा होने के कारण सभी इल्लियाँ नहीं मर रही हैं और कुछ इल्लियाँ छूट जाती है जो सोयाबीन को फिर से नुकसान पहुंचाना शुरू कर रही हैं। अगर बात करें कि कौन-कौन सी इल्लियों का ज़्यादा अटैक देखने को मिला है तो इस समय पर कुछ क्षेत्रों में bihar hairy cutarpillar इल्ली का सबसे ज़्यादा प्रकोप देखने को मिला है। किसान भाइयों bihar hairy cutarpillar इल्ली बिल्कुल तंबाकू इल्ली के जैसे ही पौधे को नुकसान पहुंचाती हैं। यह इल्ली पत्तियों की निचली सतह पर अंडे देती हैं, जिससे कई सारी इल्लियाँ निकलती हैं और यह इल्लियाँ पूरे के पूरे पौधे को ख़राब कर देती है। इन इल्लियों का फोटो आपको वीडियो स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा। तो अगर आपके सोयाबीन की फसल में भी bihar hairy cutarpillar इल्ली या फिर तंबाकू इल्ली का अटैक देखने को मिला है तो जिन पौधों में इन इल्लियों ने अंडे दिए हैं, सबसे पहले तो आप उन पौधों को उखाड़कर खेत से बाहर डाल दीजिए और उसके बाद अपने सोयाबीन में क्लोरेंट्रानिलीप्रोल, टेट्रानिलीप्रोल, स्पिनेटोरम या फिर फ्लूबेंडियामाइड का तुरंत स्प्रे कर दीजिए।
इसके अलावा इस समय पर कुछ क्षेत्रों में बड़ी साइज की सेमी लूपर इल्लियों का अटैक भी देखने को मिला है। तो किसान भाइयों, बड़ी साइज की सेमी लूपर इल्लियों को कंट्रोल करने के लिए आपको लेमड़ा साइलोथ्रिन या फिर इंडोक्सा कार्ब का प्रयोग करना चाहिए, क्योंकि अगर आप क्लोरेंट्रानिलीप्रोल या फिर फ्लूबेंडामाइड का प्रयोग करते हो तो इन दवाओं का अगर इल्लियाँ बड़ी होती हैं तो इतना ज़्यादा रिजल्ट नहीं मिलता है। तो इसके लिए आप इन दवाओं के साथ में कॉन्टैक्ट इंसेक्टिसाइड को मिलाकर स्प्रे कीजिए, जिससे बड़ी साइज की इल्लियाँ भी आसानी से ख़त्म हो जाएगी। तो किसान भाइयों, हमारे वीडियो का उद्देश्य ये है कि अगर आपके सोयाबीन में इल्लियाँ नहीं मर रही हैं तो आप जो कोराजन एम्प्लीको डालते हैं इन दवाओं के साथ में इंडोक्साकार्ब या फिर प्रोपेनोसाइपर दवाओं को मिक्स करके स्प्रे कीजिए, जिससे आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो इस वीडियो में बस इतना ही। इस समय पर आपके सोयाबीन की फसल कैसी है कमेंट करके अवश्य बताइए। वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान। किसान भाई।